नमस्कार साथिकों स्वागत था आपका एंप्लेमेंट्स पॉइंट में SSC कॉस्टेवल की जो विकेंस यान नहीं थी जी डी की तो हम आपको बता देते हैं पहली अप्डेट है कि यह फॉर्म जो के 21 साथ 28 से आने बादे थे वो इसके बजाए अब आएंगे 24 साथ 28 से आज 22 जोलाई 28 को SSC ने यह नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि कुछ टेक्निकल रिश्यू की वेज़े से क्योंकि वेबसाइट नहीं बनाई गई है और उसमें कुछ टेक्निकल रिश्यू आ गया है इसलिए यह फॉर्म अप 24 साथ 28 से बढ़ना शुरू होंगे और तब भी एवेटाइमेंट ओफिशली वेबसाइट पर जारी होगा हालांकि एंप्लॉइमेंट न्यूज में जारी हो चुका है लेकिन जब वेबसाइट पर आ जाएगा तब ही हम इसे आपके लिए लेके आएंगे और उसी के अंसार लास्ट डेट भी एक्स्टेंड हो गई है अब चालान का जो जनरेशन है वो 24-28 तक हुआ होना चाहिए बागी टम्स और कंडिशन्स सेम रहेंगी तो एससी ने यह नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कि 21-28 से फोरम आने वाले थे अब वो 24 अगस्ट 28 से आएंगे दूसरी बात कि जो इस्ट्रक्शन है वन टाइम पासवर आपको पहले रचिशन करना होगा जो आपने पहले रचिशन कर रखा था आईडी पासवर्ड वो काम नहीं करेंगे तो आपको दोबारा नई से रचिशन करना होगा एससी के वेबसाइट पर पहले आप इस सक्षन को ध्यारप पढ़ेंगे उसके बाद आप वन टाइम प्रोसस के थुछ पारट वन है उसमें आप रचिशन करेंगे इसमें अपना मोबाइल नंबर प्रोवाइड करेंगे जिससे आप ओटीपी के थुछ आपको मोबाइल लबर वेरिफाइग करेंगे साथी इमेल आईडी भी आप उपलप्त करेंगे इसके लाबाबा आधार और या पर आधार एंवर्मेंट नंबर भी आप अपनामत करेंगे अगर यह नहीं है तो आप बोटर आईडी कार्ट पैन कार्ट पासपोर्ट ड्राइविंग लैसेंस इसकुल कॉलेज आईडी और एंपलर आईडी वह आप वहाँ शो करेंगे इसके लाबाबा आपकी टै इंदुला नहीं होना चाहिए और अगर आपके सिगनेचर ब्लेट होंगे तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दे जाएगा और आप आधार का नंबर या आधार एंडॉर्मेंट नबर अप्लब्ड नहीं कराते हैं तो आपने लेफ्ट थम एंप्रेसंट की जेपीज फॉर् के लिए एलाव है तो आप उसकी डिसेबिल्टी सेटिफिकेट की इसके एंड कॉपी भी अप्लोड करेंगे वन टाइम रेजिटेशन के लिए आप www.sse.nice.in पर जाके वहां रेजिटर नाव पर क्लिक करेंगे जो लोगिन का उप्सन आ रहा है रेजिटर नाव का आप वहां से वन टाइम रेजिटेशन करेंगे और जब आप अपना रेजिटेशन कर लेंगे उसके बाद आपका ओनलाइन फॉर्म बढ़ने का उप्सन आए वहां लेटेस्ट नोटिफिकेशन टैप पे जाके आप पहुचेंगे और वहां से आप अपना फॉर्म भर देंगे लेकिन वहां से लेके बारा तक आपका फिल हो जाएगा और जो एडिटेबल नहीं होगा यानि आप उसको नहीं बदल सकते हैं क्योंकि आप अपने रेज आपको टेकॉर्य इंफरमिशन बढ़नी होगी वार्ड आप एक्सर्विसमें को कोई भी रेलेक्सेशन नहीं दे जाएगा तो यह अक्सर्विसमें क्या सिर्थ है उनको कोई भी चूट नहीं दी जाएगी एक रेलेक्सेशन कर चाते हैं तो उसके लिए आपको अपने केट करेंगे के आई एग्री उसके बाद आपकी जो फॉर्म की इंफरमिशन है वो सम्मिट हो जाएगी आप उसको सम्मिट करेंगे और उसके बाद जो केंड़ेट्स फीस से एक्जेम्टर नहीं है जनको छूट नहीं मिली हुई है वो एस वे चालान या फिर ऑनलाइन मोड के फीस जमा करेंगे और अगर चालान के तुरू आप जमा करते हैं तो आपकी फीस दो-ती दिन में अपडेट हो जाएगी इसके बाद आपने फॉर्म का प्रिंट आउट निकलवाएंगे और वो आपको कई भी बेजने के आवशकता नहीं है आपको कही नहीं बेजनी है लेक अगर फिजिकल इस्टेंडर बैडिकल इस्टेंडर पूरे करते हैं और आपके पास है तो आप जरूर भढ़िए दोस्तों उम्मीद ये वीडियो आपको पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक कीजिए सेरे जरू कीजिए और आपने अब तक हमाई चनल को सब्सक्राब नहीं किया है तो कर लीजिए क्योंकि हम आपके लिए ऐसे वी वेकर स्टेट पर सलाते रहेंगे धन्यवाद